Class 9 maths chapter 13 surface areas and volume exercise 13.1 question number 7 है। Shanti sweet stall was placing an order for making cardboard boxes for packing their sweets. Two sizes of boxes were required. The bigger of dimension, bigger जो बॉक्स है उसकी डायमेंशन इतनी है, लेंथ ब्रेड्थ और हाइट, और जो स्मॉलर बॉक्स है उसकी डायमेंशन इतनी है, ये लेंथ है, ये ब्रेड्थ है, ये हाइट है। For all overlaps 5% of the total surface area is required extra. If the cost of the cardboard is rupees 4 for 1000 square centimeter, find the cost of cardboard for required for supplying 250 boxes of each kind. अब इसको मैं आपको समझा देता हूँ एक बार क्या स्टेटमेंट है। दो बॉक्स हैं, एक छोटा है एक बड़ा है, एक बिगर है एक स्मॉलर है, ठीक है। इस तरह के दो बॉक्स हैं। जो पहला बॉक्स है गत्ते से बने हुए हैं, दोनों कार्डबोर्ड हैं। पहले बॉक्स की लेंथ ब्रेड्थ और हाइट ये है। जो दूसरा बॉक्स है वो छोटा बॉक्स है इससे, और उसकी लेंथ ब्रेड्थ और हाइट ये है, ठीक है। यानी कि ये दोनों क्यूबॉइड हैं। अब हमने करना क्या है, इसने कहा है कि ये कार्डबोर्ड से बने हुए हैं और इस कितना, पहले तो ये हमने बताना है कि कार्डबोर्ड कितना लगा इन दोनों को बनाने में, ठीक है। और ये जो पहला जो है उसके 250 हमने आठ वो बनाने हैं, 250 बॉक्स बनाने हैं, बड़े वाला जो बॉक्स है। जो छोटे वाला बॉक्स है उसके भी 250 बॉक्स बनाने हैं, दोनों के 250 250 बॉक्स बनाने हैं, ठीक है। यानी कि इसका हम टोटल SURFACE AREA निकाल देंगे और 250 से कर देंगे मल्टीप्लाई। इसका भी टोटल SURFACE AREA निकाल लेंगे और 250 से कर देंगे मल्टीप्लाई। ये बनेगा हमारा, इन दोनों को फिर कर देंगे हम प्लस, जो एरिया आएगा 250 वाला 250 वाला, दोनों 250 बॉक्स 250 बॉक्स जो एरिया आएगा टोटल, दोनों को प्लस कर देंगे, वो हमारे पास आ जाएगा टोटल कार्डबोर्ड कितना लगा, ठीक है, दोनों तरह के बॉक्स बनाने में। आगे उसने एक बात और कह दी है कि जो 5% है ना, जितना कार्डबोर्ड लगा है इन दोनों को बनाने में, उसका 5% और फालतू और लगेगा, रिक्वायर्ड एक्स्ट्रा लगेगा, तो 5% निकालना पड़ेगा फिर उसका हमें, फिर 5% भी वो जो कार्डबोर्ड है वो भी ऐड करना पड़ेगा टोटल कार्डबोर्ड में, ठीक है। तो वो आ जाएगा हमारे पास कार्डबोर्ड कितना लगा। फिर उसकी लगानी है हमने कॉस्ट। कॉस्ट निकालनी तो आसान है, जब हमें एरिया पता लग जाएगा कि कार्डबोर्ड कितना हमें चाहिए तो हम उसकी कॉस्ट भी निकाल सकते हैं। उसने कॉस्ट ये दे रखी है 1000 स्क्वायर सेंटीमीटर की कॉस्ट 4 रुपीज़ दे रखी है, तो हम 1 स्क्वायर सेंटीमीटर की कॉस्ट निकाल लेंगे, फिर जो हमारे पास टोटल कार्डबोर्ड का एरिया आया है उससे मल्टीप्लाई कर देंगे। अब देखो कैसे करना है इस क्वेश्चन को, ज़रा ध्यान से देखना, बिल्कुल ईजी क्वेश्चन है।
पहले हम बिगर बॉक्स की बात करते हैं, इस बड़े बॉक्स की बात करते हैं, इसका हम टोटल SURFACE AREA निकाल लेंगे। इसकी लेंथ, ब्रेड्थ और हाइट आपने लिख ली और आपको पता है टोटल SURFACE AREA cuboid का क्या होता है, two into L B plus B H plus H L. सारी वैल्यू पुट कर देंगे एल और बी की और एच की, ठीक है। रख दी हमने ये, ये और ये, दोनों की मल्टीप्लाई करी, इन दोनों की करी, इन दोनों की करी, तीनों को प्लस किया और टू से किया जब मल्टीप्लाई, प्लस किया तो सेवन ट्वेंटी फाइव आया, टू से मल्टीप्लाई किया तो हमारे पास आ गया वन फोर फाइव ज़ीरो। ये क्या आया, एक बॉक्स था ना जो बड़े वाला बॉक्स है, उसमें कितना कार्डबोर्ड लगा, कितना गत्ता लगा, उसका एरिया निकल गया। एक बॉक्स का निकला ये सिर्फ, अभी टू फिफ्टी का हमने नहीं निकाला। ऐसे अब अगर स्मॉलर बॉक्स की बात करें, जो छोटे वाला बॉक्स है उसका भी हम टोटल SURFACE AREA निकाल लेंगे। छोटे वाले बॉक्स की लेंथ, ब्रेड्थ और हाइट लिख ली। ऐसे ही आपको पता है टोटल SURFACE AREA क्या होता है, L two into L B plus B H plus H L. L B और एच की हम क्या रख देंगे, वैल्यू रख देंगे। एल कितना फिफ्टीन है, बी है ट्वेल्व है और एल है हमारे पास फिफ्टीन और एच है हमारे पास फाइव। ऐसी सारी वैल्यू हमने रख दी, ठीक है। इसकी, इसकी और इसकी मल्टीप्लाई की, तीनों को किया प्लस, हमारे पास आया थ्री हंड्रेड फिफ्टीन। ये टू बाहर था, टू से मल्टीप्लाई की तो हमारे पास आया सिक्स थर्टी स्क्वायर सेंटीमीटर। ये हमने बड़े बॉक्स का टोटल SURFACE AREA निकाल लिया, छोटे बॉक्स का टोटल SURFACE AREA निकाल लिया। और हमें चाहिए कितने थे, ये भी टू फिफ्टी चाहिए थे, ये भी टू फिफ्टी चाहिए थी, तो इसको भी टू फिफ्टी से मल्टीप्लाई करो, इसको भी टू फिफ्टी से मल्टीप्लाई करो। तो हम लिखेंगे total surface area of two fifty boxes of each type, दोनों तरह के टू फिफ्टी बॉक्सेस का टोटल SURFACE AREA कितना बनेगा। इसको कर दिया टू फिफ्टी से मल्टीप्लाई, इसको भी कर दिया टू फिफ्टी से मल्टीप्लाई, दोनों को कर दिया प्लस, क्योंकि हमें टोटल एरिया निकालना है, गत्ता कितना लगा। तो इसको मल्टीप्लाई करके ये आया, इसको मल्टीप्लाई करके ये आया, दोनों को जब हमने प्लस किया तो हमारे पास ये चीज़ आ गई, इतना गत्ता लगा, ठीक है, इतना कार्डबोर्ड लगा दोनों, मतलब टू फिफ्टी दोनों तरह के जो हमने बॉक्सेस बनाए हैं उसको बनाने में। अब इसने एक बात और कह दी थी कि भाई इतना तो लगेगा, जितना लगा है ना उसका फाइव परसेंट एक्स्ट्रा और लगेगा, तो इस मतलब वो कटिंग शटिंग में जो ख़राब हो गया होगा और लगेगा फाइव परसेंट, तो फाइव परसेंट इसका और निकाल दो, ठीक है। Area of cardboard for overlap, जो ओवरलैप में जो ख़त्म हुआ है जो उसका और फाइव परसेंट निकालो, इसका टोटल का फाइव परसेंट, यानी कि इस चीज़ का five percent, five percent of this percent क्या होता है फाइव बाई हंड्रेड, ठीक है। तो ज़ीरो से ज़ीरो कैंसिल हो जाएगी, यानी कि इतना गत्ता एक्स्ट्रा और लगा है, ये तो लगा ही है, इतना एक्स्ट्रा और लगा, फाइव परसेंट एक्स्ट्रा और लगा, तो इसका फाइव परसेंट हमने निकाल दिया twenty six thousand square centimetre, ठीक है। अब आप कितना गत्ता लगा, कितना कार्डबोर्ड लगा, इसको और इसको ऐड कर देंगे, ये लगा हमारे पास, ठीक है। Total area of cardboard this plus this, ये हमारे पास आ गया इतना हमारे पास कार्डबोर्ड लगा है, इतना टोटल गत्ता हमारा लगा है, ठीक है। अब इसकी कॉस्ट निकालनी है। कॉस्ट कैसे निकालेंगे? हमें दे रखा है कि cost of one thousand square centimetre of cardboard, one thousand square centimetre of cardboard की कॉस्ट कितनी है? चार रुपये है। तो वन स्क्वायर सेंटीमीटर कार्डबोर्ड की कॉस्ट कितनी हो जाएगी? फोर बाय वन थाउजेंड। आपको पता है ना, यूनिटरी मेथड लगा दिया। और फिर इतने की कॉस्ट कितनी होगी? Cost of this of cardboard, इसको कर देंगे इससे, इसको कर देंगे मल्टीप्लाई, ठीक है। अब इसकी कटिंग हो जाएगी ऐसे, इसको इससे मल्टीप्लाई की तो हमारे पास आया two one eight four rupees, ठीक है। ये हमारा क्या आ गया? आंसर आ गया, ठीक है। तो इस तरह से आपने ये क्वेश्चन करना था, बिल्कुल इजी क्वेश्चन था, स्टेप वाइज करो, कोई दिक्कत आपको नहीं होगी। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, इसमें क्या है। क्वेश्चन नंबर एट है, बिल्कुल इजी क्वेश्चन है। Praveen wanted to make a temporary shelter for her car by making a box-like structure with tarpaulin that cover all the four sides and top of the car with the front face as a flap which can be rolled up. Praveen ने एक बॉक्स लाइक स्ट्रक्चर बनाया है टारपोलिन का यूज़ करके। टारपोलिन यानी कि एक तरह का कपड़ा है ये, ठीक है। अपनी कार रखने के लिए उसने एक बॉक्स लाइक स्ट्रक्चर बनाया है जिसमें फोर साइड्स हैं और उसका टॉप है, यानी कि चार दीवारें हैं उसकी और उसका टॉप है, छत है, ठीक है। और उसने जो स्टिचिंग मार्जिन को निग्लिजिबल मान लिया है कि उस मतलब कोई भी कपड़ा उसमें ख़राब नहीं हुआ है, तो उसने कहा कि टारपोलिन वो जो स्ट्रक्चर उसने बनाया है उसको बनाने में कितना टारपोलिन लगा, ठीक है, कितना कपड़ा लगा, और कपड़े की हाइट दे रखी है उसने, जो बॉक्स लाइक स्ट्रक्चर है उसकी हाइट दे रखी है उसने 2.5 मीटर, लेंथ दे रखी है 4 मीटर और ब्रेड्थ दे रखी है 3 मीटर। तो बिल्कुल ईजी क्वेश्चन है। देखो कितना कपड़ा लगेगा, कितना टारपोलिन लगेगा। उसने क्या कहा है, चार दीवारें हैं उसकी, ठीक है, चार दीवारें हैं और उसका टॉप है, यानी कि चार दीवारें हैं और छत है, बेस उसका नहीं है, यानी कि इस तरह का स्ट्रक्चर है वो, ठीक है, इस तरह का स्ट्रक्चर है। देखो अगर मैं इसको उल्टा कर दूं तो इसकी चार दीवारें हैं, एक दो तीन और चार, और इसका क्या है, टॉप है, ठीक है, इस तरह से है। और ये इसका जो फ्रंट जो है, बेस तो है नहीं, जो इसका फ्रंट है उसको वो उठा सकता है ताकि उसकी कार अंदर जा सके ऐसे, ठीक है, इस तरह से वो इसको उठा उठा सकता है, इस वाले पे इसको उठा सकता है, कार अंदर चली जाएगी इसके, ठीक है। तो हमने क्या निकालना है, हमने निकालना है कर्व्ड सरफेस एरिया में हम क्या प्लस कर देंगे, ये वाला एरिया प्लस कर देंगे, टॉप का एरिया। और टॉप का एरिया आपको पता है क्या होता है, लेंथ मल्टीप्लाई ब्रेड्थ, जो बेस का एरिया होता है वही टॉप का एरिया होता है, यानी कि कर्व्ड सरफेस एरिया में हम एरिया ऑफ जो टॉप है वो ऐड कर देंगे, हमारे पास आंसर इसका आ जाएगा। तो हम लिख देंगे लेंथ ऑफ ए शेल्टर, कितनी है? फोर मीटर। ब्रेड्थ कितनी है? थ्री मीटर। हाइट कितनी है? Two point five metre. अब एरिया ऑफ टारपोलिन जो हमने निकालना है, बिल्कुल इजी क्वेश्चन है। Area of tarpaulin required to make the shelter. तो क्या क्या था उसमें? चार दीवारें थी, चार दीवारों का एरिया ये होता है। और क्या था? टॉप था, टॉप का एरिया ये होता है। तो दोनों को कर देंगे हम plus, curved surface area plus area of top. तो एल की जगह एल रखेंगे, बी की जगह बी, एच की जगह H, L into B four into three, ठीक है। फोर और थ्री को प्लस करेंगे सेवन आ जाएगा। अब इन तीनों की मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास आएगा थर्टी फाइव, इन दोनों की करेंगे तो ट्वेल्व आएगा, दोनों को प्लस करेंगे forty seven square centi, forty seven square metre, ये हमारा क्या आ गया, आंसर आ गया, ठीक है। इतना उसको इतना टारपोलिन लगा है वो बॉक्स लाइक स्ट्रक्चर बनाने के लिए। तो इस वीडियो में हम इतना ही करेंगे। अगर वीडियो आपको अच्छा लगा है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और वीडियो को अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।